दोस्तो बारत तोर ओस्टेलिया के बीच 30 राव वणडे मुकाबला आज खेला गया जहां ओस्टेलिया टीम ने टोस जीत कर पहले बल्ली बाजी का फैसला किया पहले बल्ले बाजी करने उत्री ओस्टेलिया टीम के शुरुआट श्यांदार रही डेविड वार्नर और मिचेल मार्स ने ओस्टेलिया को तेज शुरुआत दी और दोनों के बीच पहले विकेट के लिए 78 रनों की साजेदारी हुई डेविड वार्नर ने 34 गेंदों में 56 रन बनाये तो मिचेल मार्स ने 96 रनों की पारी खेली एक समय लग रहा था कि ओस्टेलिया आसानी से 400 रनों तक पहुंच जाएगी लेकिन अंतिम आवरों में टीम इंडिया ने वापसी करते हुए एलक्स कैरी, मैक्सवेल और कैमरून गरीन को जल्दी आउट कर ओस्टेलिया को साथ विकेट पर 352 रनों पर रोक दिया टीम इंडिया की ओर से जस्पृत बुमरा ने दस अवर में 81 रन देकर तीन विकेट लिये ओस्टेलिया के 352 रनों के लक्से का पिछा करने उत्रे टीम इंडिया ने भी तेज शुरुआत की कप्तान रोईट सर्मा और वासिंग्टन सुंदर ने पहले विकेट के लिए चुए 70 रन जोड़े कप्तान रोईट सर्मा ने तुभानी अंदाज में बल्ले बाजी करते हुए 57 गेंदों में 81 रन बनाए जिसमें उन्होंने 5 चोके और 6 चके लगाए इसके साथी विराट कॉली ने विवापसी करते हुए 56 रनों की पारी खेली दोस्तो टीम इंडिया ने अब तक 33 आवर में 3 विकेट पर 206 रन बना लिये हैं स्रेय सैयर और क्यलरा हूल करीज पर जमें हुए हैं दोस्तो आपको क्या लगता है तीसरा वंडे मुकाबला कौन जीतेगा कमेंट में इपनी राय जरूर दे इस वीडियो में इतना ही थैंक यू